शिक्षक पात्रता परीक्षा हर साल होगी। जी हाँ दोस्तों, आप सभी तमाम अभ्यर्थी जो हैं, बिहार टीईटी हो या बिहार स्टेट परीक्षा को लेकर ये संशय बनी रहती है कि कब इसकी परीक्षा कंडक्ट होगी, क्या हर साल होगी। तो आप लोगों के लिए एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा हर साल होगी। जी हाँ दोस्तों, बिहार बोर्ड की ओर से जो है परीक्षा कैलेंडर में शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि स्टेट की संभावित तिथि जो है जारी की गई है। आप देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड जो है पूरे वर्ष की जो कैलेंडर जो है जारी कर दी है कि कौन सी गतिविधि कब होगी। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन एक से शुरू होगी और 14 फरवरी 2023 तक लिए जाएंगे। स्टेट 2023 का आयोजन जो है 6 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल तक होने की संभावित डेट जो है रखी गई है। परीक्षा ऑनलाइन ली जाएगी। इसके बाद 2 से 5 मई के बीच आंसर की जो है जारी कर आपत्ति ली जाएगी। इसका रिजल्ट जो है जून 2023 में प्रकाशित किया जाएगा। बोर्ड के अध्यक्ष ने बताया कि अब हर साल स्टेट का आयोजन किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए निकल कर आ रही है कि स्टेट परीक्षा हर साल कंडक्ट होगी। आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि किन किन विषयों में स्टेट ली जाएगी, विषयवार रिक्तियाँ आदि शिक्षा विभाग के निर्देश पर आगे जारी किया जाएगा। तो बहुत जल्द आप लोगों के लिए ये अपडेट निकल कर आ रही कि किन किन विषयों की परीक्षा जो है स्टेट परीक्षा ली जाएगी। विषयवार रिक्ति भी जो है शिक्षा विभाग जो है जारी करेगी। साथ में स्टेट को लेकर बिहार बोर्ड के अध्यक्ष ने कहा कि चूँकि सीबीएसई की ओर से हर साल दो बार सीटेट जो है ली जाती है, ऐसे में स्टेट का आयोजन को लेकर राज्य सरकार का निर्देश अभी तक नहीं आया है, लेकिन इस पर चर्चा चल रही है कि हर साल स्टेट और बिहार टीईटी परीक्षा कंडक्ट कराई जाए और इनके निर्देश के बाद जो भी आगे निर्देश जारी होता है उसके आधार पर आपकी शिक्षक पात्रता परीक्षा जो है हर साल कंडक्ट होगी। तो आप लोग जो है इंतज़ार करिए, हर एक अपडेट आप लोगों को शिक्षा विभाग बिहार बोर्ड जो है प्रोवाइड कर रही है और उसके माध्यम से आप लोगों को भी इन्फॉर्म की जा रही है चैनल के माध्यम से। तो शिक्षक पात्रता परीक्षा जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन से दबा दें और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें। Thank you video देखने के लिए।